ओर नहीं कि गतरा खतर नांख है कर दो तक हो सकता है गुफाा अंतर में चल पढ़ा हो गया हो ऑपर से पफ्रों से ठवक गया हो और अंदर में ही बहुत तो गाई जैसे कि आप पिछली वीडियो में देखें होंगे इसी सीड़ी से होते हुए हम उपर तक गये थे देखते हैं लेकिन हम लोग खत्रों के खिलाडί है दोस्त दिखते हैं लोग देखते हैं इस ऐड़सां आप देखते हैं और इस साइड आप देख सकते हैं पहाड ही पहाड है इस तरह का ऐसा लगता है जिसा राइट गिर जाएंगे लिए बात तो आप हमेसा जा लीजे कि इन जंगलों में मांसा हारी जानवर तो बिल्कुल नहीं रहेगा यहां से चलके हम लोग उस सिढ़ी तक जाएंगे उस सिढ़ी से होकर फिर वहां तक जाएंगे मांसा बहुत लंबा रास्ता होने वाला यहांसे देखिए, यहां से चलके, हम लोग उस सीडी तक जाएंगे, उस सीडी से होकर फिर वहां तक जाएंगे, तो गाईस, बहुत ही मज़ा आने वाला है, और अंकर इस तर आने के लिए मना भी किये थे, तो पता नहीं क्यों मना किये थे वो इतना तो नहीं पता है लेकिन मज़ा बहुत आएगा तो चलिए हम उपर चल के देखते हैं और एक वारा और एडवेंचर के लिए तैयार हो जाते हैं तो देख सकते हैं जैसा कि अभी यहां से ठालान है लेकिन आगे जाने के बाद यह रास्ता जो है ऊपर की और जाने लगता है उपर की चढ़ने के लिए है तो और गाइस यहां से देखिए यह बड़ा चटान है अगर यह तूट कर वहां गिरेगा तो हम लोग भागे यह मर जाएंगे और दब को से नीचे पता है कहीं वी जाते हैं तो एसा लगता है साइद वुह गिर नहीं जाए रहा है। कहीं भी जाते हैं तो क्योंकि हम दोनों अकेले ही रहते हैं खासकर कि हम और नीरज ही रहते हैं और गाइस देख सकते हैं इधर गहना जंगल के अलावा कुछ भी नहीं है अंदर देख सकते हैं आप गहने जंगलों के लावा और कुछ भी नहीं है और इधर कोई भी नहीं है यह बिल्कुल ही यूनिक रास्ता है, हाला कि बना हुआ है रास्ता तो लोग आते होंगे, ऐसा बात नहीं है, लेकिन यह यूटूब पर डला हुआ नहीं है, और नहीं यह इधर कोई ऐसे ही लोग आ जाते होंगे, बहुत ही लोग भीड टीम बना कर आते होंगे, तीन-चार-दस लोग आते होंगे अकेले दो लोग तो नहीं आते होंगे यार क्योंकि सुनसान रास्ता है लेकिन हम लोग जरूर जाएंगे हम लोग खत्रों का खिलाड़ी है भाई कहीं भी जा सकते हैं तो चलिए आगे चल के देखते हैं ज़्यादा हुचा तो नहीं है लेकिन फिर भी खतरनाक है यह और गाईज यहां से हम लोग का जो है सांस फूलने लगा है क्योंकि यहां से चणहाई जो है वो सुरू हो गया है और गाईज अभी उपर एक मधुमक्खी का चत्ता था बहुत बड़ा चत्ता था जब हम गये थे उपर में तो वो हलका सा हाला की वीडियो तो हम नहीं डाल पाए लेकिन हलका सा हमको काट लिया था गाल पे तो हलका सा सूजन भी लगता हा गया है खैर चलिए तो होता रहता है चलिए उपर दिखाते हैं आपको तो गाईज यहां से देखिए चढ़ने का जो सिलसिला है वो सुरू हो चुका है और यहां से देख सकते हैं नीचे बहुत बड़ा खाई है इतना दूर इसे पत्तर है और उसकाद खाई ही खाई है नीचे तो इधर तो हम नहीं जाएंगे और यहां से दिखिए और वाँ गाईज देखिए कितना सुंदर लग रहा है यह देखने में तेकि उसी मंदिर तक हम गया थे पिछली वीडियो में दाले हैं उस मंदिर तक हम लोग गया हैं उस वीडियो का अगर आप नहीं देखे हो तो देख लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्समें डाल देंगो उस अगर बॉड़ी में चुप जाता है तो पूरा बॉड़ी को फाड़ देगा कहीं भी अगर चुपेगा गाइस तो मांस को लिए होगे फाड़ कर निकल जाएगा लेकिन ऐसे ही काटा नहीं निकलने वाला है और देखे यहाँ सबको बोले थे नवा कि दिखात देंगे तो चलिए गई यहाँ से बिलकुल बिलकुल पता है हमको दो देखे आप यहां से इतना खतरनाक है यह इस पर नहीं रखेंगे क्योंकि यह गिर सकताई है नीचे और यह देखेए नीचे खाई है गाई इसलिए हम नीचे तो नहीं जाएंगे और यहां से उपर जाएंगे क्योंकि सबसे पहले तो हम को अपना ज टी हर रे हैं उधर भाँ सबस्का था यहां जाँस इस उपर में जो हवा चलता है नौ बहुत ही सुकून देता है क्योंकि बहुत ही संशनाहट होता है हवाओं में ऐसा हवा नीचे आपको सुनने के लिए नहीं मिलेगा जैसा आपको पहाड पे चढ़ने के बाद जैसा हावा का बाद सुनने के लिए मिलता है और गाइस हम लोग का सास फूलने लगा है फिर से क्योंकि हम लोग ऊपर चढ़ाई कर रहा है और चढ़ाई बहुत ही खड़ा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे लेकिन नीरेज फिर भी चढ़ता जा रहा है क्योंकि उसको कैमरा नहीं पकड़ना पड़ रहा है पकड़ लो भाई थोड़ा तुम भी क्या अंधर राएगा था नीचे लेकर चला जाएगा और यह देख सकते हैं फिर से आपको दिखाते हैं एक बार इधार हुआ है चलिए गर उपर जाते हैं केडि एक शीचस किятी जैँ कि जब इन पत्थों को देखिए यह पत्तर जब आप देखेंगे तो इसमेंज से बहुत ही ज्यादा चमक आ रहा है पतानी वीडियो में आप आ रहा है कि नहीं लेकिन इन पत्तरों में बहुत ही ज्यादा च यह साइद पता नहीं क्यों किसी साइद दादी मेरी कहते थे कुछ पहार जिंदा होता है तो अचार अराम से वो मरा हुआ होता है देखे बोलेंगे बुलेंगे ना कितना खतरनाक पेड़ है पूरा का पूरा अपूरा अगे तो मैं पर जो पर है इसको देखकर आप अगर कोई आता तो यह सब ज़रू सब पत्थव कर दिया जाता है। देखे डैज देखे अपको बने हैना बहुत ही ज़ादा चमकता है यह पत्थव आप देख सकते हैं प्छिंगारी निखलेगा से दीन का समय है नौहां निकलेगानिपां रही हम आप थे निकल रहा है हो गाई कि व स्विस्क्राइब रहता पता है तो यहां जूम करके दिखा इसको, गारिश देख सकते हैं, घुफा अंदर में चल के बढा हो गया होगा, ऊपर से नहीं दिख रहा हो, ऊपर से पत्त्रों से ढग गया हो, और अंदर में यह बहुत ही बड़ा गुफा हो, ऐसा हो सकता है, फिलाल और हम उपर चलते हैं, और अ तो चल के उपर दिखाते हैं क्या है यहां की दावरी भाई हमको लागा इतने सारा पैसा गिरा होगा है पर यह सब दिया यानि कि उपर को याता है हाँ क्योंकि दिया वगरा जलता है ओ भाई यह कुछ निटिल्ला है यह हम सोचते महंदिर होगा किल भाई वार। देख सकते हैं चारो ओड पहाड है चारो तरफ पाहड ही पहाड है जंगल ही जंगल है कोगान प्रही आनिन इंपर दीस हम लों और भुट female इस अपर हो गे तो खोल ने रहे हैं जो घुताव और अपिहाँ आगिए यहां पर जो अंधर चाला तो नीचे चांप का ना यहां सही दिखेगा पूरा राजगीर दिखेगा गाई आज पूरा राजगीर दिख़गा यहां से देखिये आप चारो तरफ देखिए इधर भी दिखाईए क्या मस्त है यार चारो तरफ घुमा घुमा कर देखिए गुमा कर आपको दिखाते हैं कितना मजा रहा है देखने में कितना मस्त जगा है यह जड़ी है तरफ यज़ सब्सक्राइस देखसकते हैं कितना खतर्नाक लग रहा है वह सब देखने में को ओद यार क्या हुआ है करने गार भाट।